Kya hal chal hai dosto, मेरा नाम है सौरभ और आप देख रहे हैं Tech Talk Guy. दोस्तों आज एप्पल ने अपने first virtual W W D C event, मतलब कि world wide developer conference event जो कि एप्पल हर साल करता है, उसके थ्रू अपने नेक्स्ट जनरेशन जो सॉफ्टवेयर हैं i O S fourteen, iPad O S fourteen, T V O S fourteen, watch O S seven and Mac O S Big Sur को अनवील कर दिया है। दोस्तों जो इवेंट में शो किया गया उसे देखकर लग रहा है कि इन सॉफ्टवेयर में हमें काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिलने वाली है। पर जिसका दोस्तों हम सभी को बेसब्री से इंतजार था, हम वेट कर रहे थे, वो है iOS fourteen की अपडेट। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ iOS fourteen के टॉप फाइव फीचर्स के बारे में। तो, तो वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग बनी है, आपको वीडियो देखकर मजा आने वाला है। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों इतने सालों में अगर हम बात करें आईफोन्स के होम स्क्रीन एक्सपीरियंस के बारे में तो हमें उसमें ज़्यादा कुछ चेंज देखने को नहीं मिले हैं एक्सेप्ट उनके वॉलपेपर्स। लेकिन iOS fourteen की अपडेट के साथ आपको होम स्क्रीन एक्सपीरियंस एकदम डिफरेंट मिलने वाला है। दोस्तों एप्पल ने नई अपडेट में होम स्क्रीन के लिए नई widgets इंट्रोड्यूस किए हैं। आप इन widgets को न्यू गैलरी से चूज कर सकते हैं और अकॉर्डिंग टू your requirement उनको मूव करके या फिर छोटा बड़ा करके कस्टमाइज भी कर सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों एप्पल ने न्यू ऐप लाइब्रेरी भी इंट्रोड्यूस की है जो कि आपकी ऐप्स को ऑटोमेटिकली वेरियस कैटेगरीज में ऑर्गेनाइज कर देगी। लाइक अगर वो सोशल से रिलेटेड है तो सोशल में डाल देगी, एंटरटेनमेंट या गेम्स से रिलेटेड है तो उनको उन्हीं का ऑटोमेटिकली एक फोल्डर बना देगी। दोस्तों वैसे ये दोनों फीचर्स हम पहले से यूज करते आ रहे हैं एंड्रॉइड्स के अंदर, लेकिन अभी एप्पल ने मिल रहा है तो दोस्तों कोई दिक्कत नहीं, यूज करने को अच्छा एक्सपीरियंस मिलने वाला है एप्पल के साथ। इसी के साथ साथ ऐप लाइब्रेरी में आपको स्मार्ट स्टैक विजिट भी दोस्तों देखने को मिलेगी जो कि ए आई बेस्ड वर्क करती है और अकॉर्डिंग टू लोकेशन और टाइम आप कहाँ पर हैं या फिर आपने जो रिसेंट ऐप्स यूज करी है उसको कितने फ्रिक्वेंटली आप यूज कर रहे हैं उसको एज ए नेक्स्ट ऑप्शन वो आपको सजेस्ट कर देगी। दोस्तों iOS fourteen के साथ आपको पिक्चर इन पिक्चर मोड भी जल्दी देखने को मिलने वाला है। इस फीचर के साथ आप अपनी मूवीज़ या फिर फेस टाइम को पॉप आउट व्यू में दूसरी ऐप्स के ऊपर ओवरले करते हुए यूज़ कर पाएंगे। इस तरह आप मूवीज़ भी देख सकते हैं, अपने कॉल भी अटेंड कर सकते हैं और बाकी अदर ऐप्स को भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों इस पिक्चर इन पिक्चर विंडो को जो पॉपअप विंडो बनेगी उसको आप रिसाइज भी कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू your requirement. और अगर आपको विंडो नहीं देखनी है, आपको सिर्फ बैकग्राउंड में प्लेबैक सुनना है तो आप उसको स्वाइप करके कोलैप्स भी कर सकते हैं। दोस्तों जब से Siri को iOS में इंट्रोड्यूस किया गया है तब से इसका जो यूज़र इंटरफेस है एकदम सेम ही था। मतलब कि जब भी आप Siri को ट्रिगर करते थे तो वो आपकी फुल स्क्रीन को ऑक्यूपाई कर लेती थी और जो भी स्क्रीन पर चल रहा होता था वो ब्लॉक हो जाता था। बट दोस्तों iOS fourteen के साथ Siri का जो एग्जिस्टिंग मॉड्यूल है उसको चेंज करके रिडिजाइन किया गया और एकदम न्यू एनिमेटेड अवतार में इसको इंट्रोड्यूस किया गया है। मतलब कि अगर अभी आप Siri को कमांड देते हो तो वो बॉटम में ही एनिमेटेड फॉर्म में आपकी वॉइस को सुनेगा और आपकी कमांड के अकॉर्डिंग वर्क करेगा। और अभी आप Siri के थ्रू ऑडियो मैसेज सेंड करने के लिए भी कमांड कर सकते हैं। मतलब कि जो पहले जो Siri जो फंक्शन करती थी वो तो करेगी, प्लस अभी आप उसके थ्रू ऑडियो मैसेज भी सेंड करवा पाएंगे।
दोस्तों हर एक काम के लिए हर बार किसी ऐप को डाउनलोड करना कई बार यूजलेस भी होता है। जैसे ही कई बार हम किसी काम को करने के लिए कुछ ऐप्स को डाउनलोड कर लेते हैं, लेकिन काम होने के बाद हम उन ऐप्स को यूज़ ही नहीं करते हैं। बेसिकली उनकी हमें नीड ही नहीं होती है। हम किसी पर्टिकुलर काम के लिए कुछ ऐप्स को डाउनलोड करते हैं और उसके बाद हम डाउनलोड डिलीट करना भी भूल जाते हैं, तो उससे क्या होगा, हमारा स्पेस भी खाती रहती है और हमारा डाटा भी बैकग्राउंड में चलता रहता है। तो दोस्तों इसी के लिए iOS fourteen में app clips को ऐड किया गया है। इसके थ्रू आप ऐप्स को यूज कर पाओगे विदाउट इंस्टॉलिंग देम कम्प्लीटली। तो इससे क्या हुआ कि इससे आपका time, data and phone space तीनों चीज़ें बच जाएंगी। मतलब कि अगर आपको किसी ऐप की सिर्फ टेम्परेरी बेसिस पे नीड है, आप उसको डाउनलोड मत कीजिए, आप उसको ऐप क्लिप के थ्रू टेम्परेरी बेसिस पे आप यूज कीजिए और फिर इसको वहीं से वो डिलीट हो जाएगी। लेकिन अगर आप किसी ऐप का फुल वर्जन डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका ऑप्शन भी दोस्तों ये app clips आपको देती है। आप एप्पल पे के थ्रू साइन कीजिए और फुल ऐप को भी आप उसके थ्रू आप डाउनलोड कर पाएंगे। iOS fourteen के साथ आपको एक ब्रांड न्यू ट्रांसलेट ऐप देखने को मिलेगी। Although Google translate app अभी मार्केट में अवेलेबल है, लेकिन अभी एप्पल ने भी अपने ट्रांसलेशन ऐप डेवलप कर ली है, तो एप्पल iOS device में आपको देखने को मिलेगी, जिसमें अभी इलेवन लैंग्वेज को ऐड किया गया है और हो सकता है बाद में और जो और लैंग्वेज है उनको भी इस ऐप में ऐड किया जाए। इस ऐप के थ्रू आप सीमलेसली और बहुत ही आसानी से ऑन the go जो लैंग्वेज को ट्रांसलेट कर पाएंगे। दोस्तों iOS fourteen के साथ अब आप चैट्स को पिन कर सकते हैं और अपनी इंपॉर्टेंट चैट्स को टॉप पर रख सकते हैं। और अगर आपकी कोई कन्वर्सेशन चल रही है आई मैसेज पर तो आप उसको इनलाइन रिप्लाईज भी कर पाएंगे। लाइक व्हाट्सएप में जैसे कि आप पिन करके टॉप पे ला सकते हैं और इनलाइन रिप्लाईज कर सकते हैं, वैसे आपको आई मैसेज में भी देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये थे iOS fourteen के टॉप फीचर्स। ये सभी फीचर्स अभी बीटा वर्जन में है और अगर आप चाहें तो अपने डिवाइस में iOS fourteen को इंस्टॉल करके इन फीचर्स को यूज कर सकते हैं। नहीं तो जल्दी ये फीचर्स जितने भी हैं अभी आपको न्यू आईफोन सीरीज के साथ स्टेबल वर्जन में मिल जाएंगे। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी फीडबैक या सजेशन या कोई अदर फीडबैक आप मुझे देना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हैं। नहीं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में अपने सोशल मीडिया हैंडल के लिंक्स दे दिए हैं, अब वहां भी मुझे लिखकर बता सकते हैं। तो दोस्तों बस आज के लिए वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कर लें और अगर मेरे चैनल पर नए हैं या पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साइड में बने बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरे चैनल की कोई नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। तो चलिए दोस्तों जल्दी मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।